जब भी हम चांदी और सोने से related कोई भी सामान खरीदते हैं तो हमारे मन में बहुत सारे डाउट होते हैं कि इसके ऊपर कौन-कौन से चार्जेस लगेंगे। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए हम आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि चांदी की जो पायल होती है, पाजेब होती है, उसको हम कैसे खरीदें या फिर हम उस टाइम उसको खरीदें, उस टाइम हम किन-किन बातों का ध्यान रखें जिसमें हमें कम से कम घाटा हो। कोई ज़रूरी नहीं है कि हम दो हज़ार रुपये की चीज़ खरीद रहे हैं, ये कोई छोटी या बड़ी बात नहीं होती है। हमें नॉलेज पूरा होना चाहिए जिसके अंदर हम पाँच रुपये का भी घाटा नहीं खाएं, ठीक है। तो आप समझ रहे होंगे कि हम इस वीडियो में क्या डिस्कस करने वाले हैं। हम डिस्कस करेंगे जो चांदी की पायल, किसको डिस्कस करेंगे, जो चांदी की पायल है उसको हम क्या करेंगे, खरीदेंगे। चांदी की पायल कैसे खरीदते हैं, उसके ऊपर क्या जीएसटी भी लगती है, क्या उसके मेकिंग चार्ज भी लेता है, और जब उसकी रेट होती है तो हमसे वो कितना चार्ज लेता है। तो इन सारी बातों का हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। तो बहुत ही अच्छे अच्छे कंसेप्ट मैं आपको उसे डिलीवर करता हूँ। आप Gold एंड silver की प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो आज पहली बार आप मेरे चैनल पे आए हैं तो Gold एंड silver की प्लेलिस्ट है जो आप जैसे लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद करी है, तो थैंक यू सो मच। तो इस वीडियो के अंदर आते हैं और कुछ डेटा हैं जो मेरे कस्टमर ने भेजे हैं, मैंने उनको नोट डाउन कर रखा है, तो मैं आपके सामने लाता हूँ उन डेटा को। जो उस पायल थी उसका जो वेट है वो कितना था, सत्तावन ग्राम चार सौ मिली। ये मेरी वैल्यू है ग्राम के अंदर, ये मेरी है मिलीग्राम के अंदर। और उस दिन की जो रेट थी वो रेट थी उनसठ हज़ार पाँच सौ रुपये और पर किलो के। तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ, यानी ग्राम की जो रेट है वो कितनी हो जाएगी, फिफ्टी नाइन पॉइंट फाइव रुपीज़ ग्राम की रेट होगी। तो यहाँ से जो टोटल चार्ज लगेगा, टोटल चार्ज किसका चार्ज, silver का, यानी कि अकेली जो चांदी चांदी है जो सुनार ने हमें पूरी पूरी प्योर चांदी दी है और उसका जो टोटल रुपया वो कितना लगेगा वो देखना है पहले तो। तो जब इनको हम मल्टीप्लाई करेंगे, गुणा करेंगे, तो कुछ डेटा मैंने लिख रखे हैं वो कितने आ जाएंगे यहाँ से, तीन हज़ार चार सौ पंद्रह रुपये और तीन पैसे आ जाएंगे। ये तो मेरे आ गए चांदी के। अब इसके ऊपर मेकिंग चार्ज लगेगा नहीं लगेगा वो भी देखना है। मेकिंग चार्ज लगेगा और वो भी कितना चार्ज कर रहा है, हमसे सात सौ रुपये ले रहा है। डिस्कस करेंगे, आप वेट कीजिए, दो मिनट का वेट कीजिए, मैं आपको क्या दिखाता हूँ। इनको जोड़ेंगे तो मेरे पास हो गए चार हज़ार एक सौ पंद्रह रुपये हो गए और तीन पैसे हो गए। और दुकानदार ने क्या किया, चार हज़ार सौ रुपये ले लिए राउंड फिगर में, चार हज़ार सौ रुपये राउंड फिगर में ले लिए। देखो सबसे पहले मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने क्या किया, उस दिन का वेट था सत्तावन ग्राम चार सौ मिली, एक ग्राम के कितने आ गए, उनसठ रुपये पाँच पैसे आ गए। और वेट को मैंने रेट से मल्टीप्लाई किया तो मेरे कितने आ गए, इतने रुपए आ गए, जिसके अंदर मैंने मेकिंग चार्ज सात सौ रुपये जोड़ा, इतने रुपए हो गए, राउंड फिगर में इतने ले लिए। जो नोट करने वाली बात है वो क्या है, वो ये है जो रेट न्यूज़पेपर में आती है वही रेट लगती है आपकी। दूसरी बात, मेकिंग चार्ज की बात आती है जिसको हम गढ़ाई बोलते हैं। अब गढ़ाई का फंडा ऐसे है, कुछ लोग तो क्या करते हैं, कुछ सुनार तो क्या करते हैं, सात सौ रुपये ले लेते हैं, कुछ आठ सौ रुपये ले लेते हैं, कुछ नौ सौ ले लेते हैं, और बड़ी सिटीज़ के अंदर हज़ार रुपये ले लेते हैं, और कई लोग इनको परसेंट पे भी बना लेते हैं। समझ रहे हो मेरी बात? कोई दस परसेंट, कोई पाँच परसेंट, कुछ भी ले लेता है, समझ रहे हो? अकॉर्डिंग टू दिस क्या करेंगे वो टोटल वैल्यू का देख लेंगे सात सौ कितना परसेंट है। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि परसेंट पे कैसे लेते हैं वो। तो यहाँ पे चार्ज किया वो सात सौ रुपये चार्ज करे। और उसके बाद में मैं आपको जो मेन इम्पोर्टेंट बात बता दूं, आप सबके मन में ये बात रहती है कि सर हम इनको जब हम रिटर्न देते हैं, सुनार को या किसी को रिटर्न देते हैं, तो वो लोग कई लोग कई बार कहते हैं कि हम इसको तो आधे में लेंगे, यानी कि उसके अंदर प्योरिटी नहीं थी। अब ये जो मैंने चीज़ खरीदी है उसको सुनार जब लेगा तो वो क्या लेगा, नाइन्टी परसेंट में लेगा। कई जो पायल होती है वो नाइन्टी फाइव परसेंट में जाती है, कई पायल है वो फिफ्टी परसेंट में जाती है, क्योंकि उसके अंदर प्योरिटी नहीं होती है। तो वो यहाँ पे नाइन्टी परसेंट में लेगा। तो ये बात हमें ध्यान में रखनी है। और रही बात रेट की, तो रेट मैंने बता दी और जीएसटी इसके ऊपर लगी नहीं है। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। कंक्लूजन क्या निकला है, कंक्लूजन ये निकला है कि रेट आपको मैंने बताई और मेकिंग चार्ज है इसके अंदर सात सौ रुपये लगा है। तो बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। मिलेंगे नई वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान, राम राम।